वह अवस्था जिसमें ऊंच ताप पर पदार्थ के परमाणु, वह अवस्था जिसमें ऊंच ताप पर पदार्थ के परमाणु आयनित अवस्था में होते हैं उसे plasma अवस्था कहते हैं। plasma अवस्था जो होता है वो विद्युत का सुचालक होता है। plasma अवस्था क्या होता है? विद्युत का सुचालक होता है, यानी कंडक्टर होता है। वह अवस्था जिसमें उच्च ताप पर पदार्थ के अणु आयनित अवस्था में होते हैं, वह अवस्था जिसमें उच्च ताप पर पदार्थ के परमाणु, वह अवस्था, वह अवस्था जिसमें ऊंच ताप पर पदार्थ के परमाणु आयनित अवस्था में होते हैं, तो उस अवस्था को plasma अवस्था कहते हैं। plasma अवस्था विद्युत का सुचालक होता है। क्या कहते हैं? melting point या गलनांक। हर पदार्थ का गल, अलग अलग गलनांक होता है, यानी भिन्न भिन्न पदार्थों का गलनांक भी क्या होता है? भिन्न भिन्न होता है। जितने भी पदार्थ होते हैं सबके गलनांक भिन्न भिन्न होते हैं। ठोस को पिघलकर द्रव बनने की क्रिया को क्या कहते हैं? गलन। एक होता है melting मतलब गलन, और दूसरा होता है गलनांक। गलन क्या होता है? ठोस को द्रव बनने की क्रिया गलन कहलाती है। अगर ठोस है और द्रव बन जा रहा है तो गलन हो गया, और जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ पिघलकर द्रव बन जाता है उस पदार्थ को गलनांक कहते हैं। तो गलन और गलनांक, melting एंड melting point में डिफरेंस होता है कि ठोस को द्रव बनने की क्रिया को गलन कहलाता है, और जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ पिघलकर द्रव बन जाता है उस पदार्थ को, उस ताप को गलनांक कहते हैं। उसी प्रकार होता है Evaporation, वाष्पन। हम किसी बर्तन में रख दिए, चावल पकाए, खाना बन रहा है। अब इसके पात्र को अगर हम किसी प्लेट से ढक देते हैं, जैसे ही प्लेट उठाते हैं तो क्या होता है कि इस प्लेट के आंतरिक भाग पर, पर कुछ बूंदें पाई जाती है जल की। तो जल तो भाई नीचे बर्तन में था तो प्लेट के ऊपर क्यों हो गई? क्योंकि कुछ मात्राएं जो था वाष्प बनकर उड़ रही थी। या कुकर आप कभी देखेंगे, कुकर जब सीटी देता है तो वाष्पित होता रहता है, उड़ता रहता है। तो द्रव को वाष्प बनने की क्रिया को क्या कहते हैं? वाष्पन। द्रव को से को वाष्प बनने की क्रिया वाष्पन कहलाती है। तो क्या होता है? द्रव से वाष्प बनने की क्रिया वाष्पन कहलाती है। वह निश्चित ताप जिस पर द्रव का वाष्प दाब और वायुमंडलीय दाब बराबर हो जाए, वह निश्चित ताप जिस पर द्रव का वाष्प दाब और वायुमंडलीय दाब आपस में बराबर हो जाए तो उस ताप को क्या कहते हैं? क्वथनांक कहते हैं।
जिस ताप पर किसी द्रव का वायुमंडलीय दाब और वाष्प दाब आपस में बराबर हो तो उस दाब को उस द्रव का क्वथनांक कहते हैं। जिस ताप पर किसी द्रव का वाष्प दाब और वायुमंडलीय दाब बराबर होता है उस ताप को क्वथनांक कहते हैं, यानी Boiling Point कहते हैं। condensation, गैस के अणु को द्रव में रूपांतरित होना। गैस के संघनन क्या होता है कि जब गैस के अणु जो होते हैं द्रव में हो जाए, रूपांतरित होता है, तो उसी को द्रवणांक या संघनन कहते हैं। जैसे आप देखते हैं सिलेंडर में क्या होता है, अक्सर ठंडी के दिनों में होता है कि सिलेंडर में जो भी गैस रहता है वो पानी में चेंजेबल हो जाता है। अगर गैस जो हो द्रव में चेंज हो रहा है, रूपांतरित हो रहा है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, द्रवणांक या संघनन। तो गैस को द्रव में परिवर्तित होना संघनन या द्रवणांक कहलाता है। देखिए पदार्थ जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक Homogeneous सब्सटेंस, एक हेट्रोजीनियस सब्सटेंस, यानी समांग पदार्थ और विषमांग पदार्थ। पदार्थ क्या होता है? पदार्थ दो प्रकार का होता है, एक समांग पदार्थ और एक विषमांग पदार्थ। Homogeneous सब्सटेंस और हेट्रोजीनियस सब्सटेंस होता है। तो पहले हम पढ़ेंगे समांग पदार्थ। समांग पदार्थ मतलब कि वैसा पदार्थ, समांग पदार्थ क्या होता है? पदार्थ तो पदार्थ होते हैं, समांग मतलब कि समान और मिश्रण होते हैं। तो वह पदार्थ जिसके प्रत्येक भाग का भौतिक गुण और रासायनिक गुण, वह पदार्थ जिसके प्रत्येक भाग का भौतिक गुण और रासायनिक गुण समान हो तो उससे पदार्थ को समांग पदार्थ कहते हैं। वह पदार्थ जिनके प्रत्येक भाग का भौतिक गुण और रासायनिक गुण समान होते हैं उसे समांग पदार्थ कहते हैं। जैसे सोना हो गया, चांदी हो गया, तांबा पीतल हो गया, जल हो गया, इनके प्रत्येक भाग का गुण क्या होता है? समान होता है। तो जिस पदार्थ के प्रत्येक भाग का भौतिक गुण और रासायनिक गुण समान होता है उसे समांग पदार्थ Homogeneous सब्सटेंस कहते हैं। और इसी का सेम अपोजिट है hetrogeneous सब्सटेंस, विषमांग पदार्थ, कि वह पदार्थ जिसके प्रत्येक भाग का भौतिक गुण और रासायनिक गुण, वह पदार्थ जिनके प्रत्येक भाग का भौतिक गुण और रासायनिक गुण समान न हो उसे विषमांग पदार्थ कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? विषमांग पदार्थ कहते हैं। समांग पदार्थ और विषमांग पदार्थ दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। अब हम समांग पदार्थ क्या होता है? समांग पदार्थ जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है शुद्ध पदार्थ, दूसरा होता है विलयन यानी सॉल्यूशन। एगो प्योर सब्सटेंस, एक होती है सॉल्यूशन विलयन। तो शुद्ध पदार्थ क्या होता है कि वह पदार्थ जिसके प्रत्येक भाग का रासायनिक गुण एवं भौतिक रासायनिक संगठन समान हो, वह पदार्थ जिनके प्रत्येक भाग का रासायनिक संगठन समान हो तो वैसे पदार्थ को शुद्ध पदार्थ कहते हैं। शुद्ध पदार्थ क्या होता है? वह पदार्थ जिनके प्रत्येक भाग का रासायनिक संगठन समान हो तो वैसे पदार्थ को शुद्ध पदार्थ कहते हैं। अब रह गई सॉल्यूशन, तो दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बना हुआ सॉल्यूशन क्या होता है? विलयन जो होता है दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बना होता है। तो दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बना हुआ वह समांग मिश्रण जिसके रासायनिक संगठन, रासायनिक संगठन और आकार अनिश्चित हो उसे विलयन कहते हैं। विलयन किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बना हुआ वह समांग मिश्रण, दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बना हुआ वह समांग मिश्रण जिसके रासायनिक संगठन।